Hello everyone, welcome to our channel physical education with me. जो भी हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे चैनल की लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आज बात करेंगे anatomy and physiology की, जिसके अंदर हम आज मीनिंग और importance of anatomy and physiology की बात करेंगे, class eleventh unit eight. First है एनाटॉमी क्या होती है। एनाटॉमी जो वर्ड है वो एक ग्रीक वर्ड है, जिसको अगर तोड़ा जाए तो आना प्लस टोमी में इसको अलग अलग करते हैं। तो आना का मतलब होता है अपार्ट, अलग अलग करना, और टोमी का मतलब है टू कट, मतलब किसी चीज को कट करके उसको अलग अलग करके ना उसकी स्टडी करना क्या होता है, एनाटॉमी। अब अगर हम किसी चीज को काटते हैं, उसमें से उसके ऑर्गन निकालते हैं, तो हम क्या स्टडी करेंगे, क्या स्टडी करेंगे? उसकी शेप और उसका स्ट्रक्चर, कि वो दिखने में कैसा है, उसका साइज क्या है, उसका वेट क्या है, उसका स्ट्रक्चर क्या है, उसकी लोकेशन क्या है, मतलब कहाँ पे है वो। तो ये सब हम स्टडी किस में करते हैं, एनाटॉमी में। A detailed knowledge of the structure of various system of human body, ठीक है, इनके डिटेल्ड मतलब नॉलेज गेन करते हैं जो हमारी ह्यूमन बॉडी के अंदर जितने भी स्ट्रक्चर हैं, ठीक है, सिस्टम्स हैं, ऑर्गन्स हैं, उन सब के बारे में, उनकी shape, size, weight, structure, location, ये सब हम उसमें डिस्कस करते हैं। तो क्या बोला जाता है, anatomy can be defined as the science dealing with human body structure and relationship among structures. ये हम किस में स्टडी करते हैं, एनाटॉमी में। फॉर एग्जाम्पल के लिए लो, स्केलेटन सिस्टम है। ये स्केलेटन सिस्टम हमारे अंदर हड्डियां होती है, कैसे पता चला? जब हमारे शरीर के ऊपर से खाल उतार दी, मसल्स उतार दी, फिर हमारा स्केलेटन आया। अब स्केलेटन के अंदर हम क्या स्टडी करेंगे, बोन कितनी है, टोटल बोन कितनी है, कैसा साइज है इनका, स्ट्रक्चर कैसा है और कहाँ कहाँ पर कौन सी कौन सी बोन होती है, ये आती है एनाटॉमी में। अब बात करते हैं हम अपने फिजियोलॉजी की। फिजियोलॉजी हमने पढ़ लिया एनाटॉमी, ठीक है, एनाटॉमी पढ़ लिया। क्या पढ़ा इसमें कि हार्ट है, हार्ट का शेप कितना है, साइज कैसा है, कहाँ पे है और वेट कितना है, ये पढ़ लिया हमने। अब फिजियोलॉजी में हम किसकी बात करेंगे, फंक्शन की। फंक्शन की कि हार्ट अपना काम करता कैसे है, हमारी बॉडी के अंदर ब्लड पहुंचाता कैसे है और पूरी बॉडी में से ब्लड हार्ट में आता कहाँ से है, ठीक है। उसके बाद जो हार्ट से लंग्स में भी तो जाता है ना ब्लड, वो कैसे जाता है, फिर प्योरीफाई होके कैसे पूरी बॉडी में जाता है, कैसे हार्ट अपना वर्क करता है, कैसे ये पंपिंग करता है, कैसे कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है, ये सब हम किस में पढ़ते हैं, फिजियोलॉजी में। तो फिजियोलॉजी क्या है, the study of how the body and all its parts functions, कि जो हमारी बॉडी है, ठीक है, जो इसके अंदर सिस्टम्स हैं, जो इसके ऑर्गन्स हैं, ये कैसे फंक्शन करते हैं।
ठीक है, हमारे सबको पता है हमारी बॉडी में बहुत सारे सिस्टम्स हैं, जैसे respiratory system, digestive system, nervous system, skeleton system, muscular system. तो इन सभी के फंक्शनिंग कैसे होती है, ये सभी अपना अपना काम कैसे करते हैं, ये हम पढ़ेंगे फिजियोलॉजी में। तो फिजियोलॉजी क्या है? This study sorry this science dealing with the study of human body function. अब बात करते हैं हम इसके अंदर इम्पोर्टेंस की, Importance of anatomy and physiology. First है हमारा anatomy provides the knowledge of structure. ये हमने पढ़ लिया कि एनाटॉमी से हमें क्या पता चलता है, स्ट्रक्चर, ठीक है, शेप, साइज, लोकेशन, वेट, ये सब इसके अंदर हमें पता चलता है। Physiology, physiology provide the knowledge about the function. ये भी हमने पढ़ लिया कि फिजियोलॉजी क्या प्रोवाइड कर, किसकी नॉलेज देती है हमें कि हमारे जो ऑर्गन्स है वो फंक्शन कैसे करते हैं, कि किस ऑर्गन की कैपेसिटी कितनी है या फिर उसकी कैपेबिलिटी कितनी है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट है हमारा useful in the prevention from sports injury. अब सबको पता है अगर स्पोर्ट्स में गेम्स में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो इंजरी तो हमारा एक पार्ट है, समझो स्पोर्ट्स और गेम्स का, इंजरी तो होती होती है, ठीक है, चाहे हम जितना मर्जी बच ले फिर भी हो जाती है, लेकिन हम उनकी प्रिवेंशन तो कर सकते हैं ना। तो प्रिवेंशन कैसे होती है? सबसे पहले स्पोर्ट्स इंजरी मेनली सबसे ज़्यादा जो होती है स्प्रेन, स्ट्रेन, फ्रैक्चर, डिसलोकेशन, ये सब स्पोर्ट्स इंजरीज होती है। तो एनाटॉमी से हमें पता चल गया किस कौन सा ऑर्गन कहाँ है, ठीक है, किस ऑर्गन का कैसा स्ट्रक्चर है। तो उसके बाद जो हमारे वीक ऑर्गन है, जो हमारे सॉफ्ट ऑर्गन है, उनके लिए प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स हम प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल फेंसिंग के अंदर गर्ल्स चेस्ट गार्ड यूज करती हैं, ठीक है, ये क्या है, प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स हैं। और हमें ऑर्गन्स की, हमें स्ट्रक्चर की नॉलेज कहाँ से मिलेगी, anatomy and physiology से। Serve in the process of rehabilitation. Yes, rehabilitation में भी इसका बहुत बड़ा योगदान है। कैसे? रिहेबिलेशन में ऐसे है जैसे किसी के फ्रैक्चर हुआ है, ठीक है, फ्रैक्चर हो गया, ठीक है, कहाँ हुआ है ये हमें किससे पता चला कि हमने एनाटॉमी की थी कि कौन सा ऑर्गन कहाँ पे है, पता चल गया कि हमारे टिबिया में फ्रैक्चर आ गया। टिबिया क्या है, लोअर लेग में, ये हमें कहाँ से पता चला, एनाटॉमी में। अब फिजियोलॉजी, उसके फंक्शन कैसे थे, ठीक है, हमारे जो स्केलेटल सिस्टम है उसके फंक्शन कैसे थे, वो कहाँ पे जुड़ी हुई है, ठीक है, वो क्या काम करती है, ये सब हमें फिजियोलॉजी में पता चला। रिहेबिलेशन प्रोसेस में कैसे काम आएगा कि जो हम करेक्टिव एक्सरसाइजेज यूज करेंगे वो हम उसके अकॉर्डिंग यूज करेंगे, उसके आसपास कोई जॉइंट है, बोन है, लिगामेंट्स है, टेंडन्स है, उनके अकॉर्डिंग हम जो हमारी करेक्टिव एक्सरसाइजेज हैं, रेमिडियल exercise है, वो यूज करेंगे। Then उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है used in the selection of sports. Yes, selection of sports में कैसे योगदान है, जैसे Physiology और एनाटॉमी तो मुझे बार बार बताना की जरूरत नहीं है शायद अब कि anatomy related to structure and physiology physiology related to function of organs, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल किसी प्लेयर का वेट कम है, उसके अंदर क्या है, वेट कम है, तो और उसका जो कार्डियोवास्कुलर इंडोरेंस है वो क्या है, अच्छी है बहुत ज़्यादा, और उसके साथ साथ उसके अंदर क्या है, more percentage of red and slow twitch fibre, इनको ही रेड बोलते हैं, इनको ही स्लो बोलते हैं, ठीक है। तो जो रेड ट्विच फाइबर होते हैं वो रिलेटेड होते हैं हमारे इंडोरेंस से, ठीक है। तो जब किसी प्लेयर का वेट कम है, कार्डियोवास्कुलर इंडोरेंस ज़्यादा है, रेड जो ट्विच फाइबर्स है वो भी ज़्यादा है, तो उसके अकॉर्डिंग हम उसको क्या देंगे, क्या प्रेफर करेंगे, जहाँ पे इंडोरेंस यूज हो, लॉन्ग डिस्टेंस की रेसेस दे दी, या जैसे फुटबॉल होती है लंबे लंबे मैचेस चलते हैं, ठीक है, वो दे दिए। तो वो कैसे होगा, हमें इस चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए। इसीलिए physical education टीचर्स पे और कोचेस पे जो एनाटॉमी और फिजियोलॉजी है ये इनको पढ़ाया जाता है, मतलब हमें ये पढ़ाया जाता है। Then आता है हमारा six, facilitate in the preparation of training program. तो ये बिल्कुल ऑलमोस्ट रिलेटेड है हमारे, जैसे हमने अभी किया था कि कैसे हम कोई स्पोर्ट्स है इंडिविजुअल का सिलेक्ट करते हैं, तो सेम ऐसे ही ट्रेनिंग प्रोग्राम भी हम उसकी कैपेसिटी और लिमिटेशन के अकॉर्डिंग हम उसका सिलेक्ट करते हैं। Then आता है help to know about the chemical changes during exercise. When we take part in game and sports activity, number of uh, chemical changes take place. हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे केमिकल चेंजेस आते हैं और इन चेंजेस के बारे में हम कहाँ पढ़ेंगे, फिजियोलॉजी के अंदर, क्योंकि जो फंक्शंस होते हैं हमारी बॉडी के अंदर वो किस में पढ़ते हैं हम, फिजियोलॉजी में। Then आता है हमारा एट्थ पॉइंट है understanding the anatomical and physiological differences among male and female. Anatomical की बात करते हैं, फॉर एग्जाम्पल स्ट्रक्चर देख लीजिए, अगर हम पेल्विक की बात करें मेल के अंदर, मेल के अंदर पेल्विक की बात करें तो नैरो होता है, मेल का पेल्विक नैरो होता है रेदर देन फीमेल, ठीक है। मेल के शोल्डर भी ब्रॉड होते हैं रेदर देन फीमेल, ठीक है। तो बोला जाता है कि मेल के अंदर थोड़ी फीमेल से ज्यादा स्ट्रेंथ होती है, ठीक है। तो ये हमें कहाँ से पता चला, Anatomical से पता चला ना कि इसका पेल्विक नैरो है, फीमेल का ब्रॉड है। उसके बाद फिजियोलॉजी, जो फिजियोलॉजी चेंजेस होते हैं बॉडी के अंदर, फंक्शनिंग होती है, जैसे फॉर एग्जांपल फीमेल मेंस्ट्रुएशन, ठीक है। तो ये सब हमें कहाँ पता चलता है, ये हमें फिजियोलॉजी से पता चलता है। तो इसके अकॉर्डिंग ही हम क्या करते हैं, जैसे एग्जाम्पल के लिए there are different structure of shoulder among male and female, shoulder का स्ट्रक्चर अलग अलग है, ठीक है। अब स्ट्रेंथ, अब therefore the weight of equipment such as shot, discus, hammer and javelin is different from both.
दोनों के लिए क्या है, अलग अलग है। दे, कभी भी देखिए गर्ल्स का हमेशा वेट क्या होता है, कम होता है, जो भी इनका इक्विपमेंट्स का वेट होता है कम होता है। बॉयज़ का जेवलिन का वेट कितना है, आठ सौ, गर्ल्स का कितना है, छह सौ। तो क्यों है ये ये इसी डिफरेंसेस की वजह से है। और ये डिफरेंस हमें कहाँ से पता चलता है, Anatomical की स्टडी से और फिजियोलॉजिकल की स्टडी से। नेक्स्ट है हमारा help in providing first aid to sports person. अब फर्स्ट एड भी हम तभी देंगे ना जब हमें पता होगा कि इंजरी किस पार्ट में है, किस जगह पे है, ठीक है, उस जगह पे कौन सा ऑर्गन है, ठीक है। वही anatomy और physiology का यहाँ बहुत ही बड़ा योगदान होता है। उसके बाद useful in developing physical fitness administration. अब फिजिकल फिटनेस जो कंपोनेंट होते हैं हमारे, कौन से कौन से कंपोनेंट होते हैं, स्पीड, स्ट्रेंथ, फ्लेक्सिबिलिटी, इंडोरेंस, ठीक है, और कोऑर्डिनेशन। पांच होते हैं फिजिकल फिटनेस के मेनली जो फाइव कंपोनेंट्स होते हैं। अब इनको कैसे डेवलप किया जाए, ठीक है, तो हम पहले नॉलेज ली हमने, the knowledge of the percentage of red fibre and white fibre of an individual is derived with the help of anatomy and physiology। हमें ने पता कर दिया कि किस इंडिविजुअल में रेड फाइबर्स है, मतलब रेड ट्विच फाइबर है, और किस इंडिविजुअल में वाइट ट्विच फाइबर है, हमें ये पता चल गया। हमें उसका मतलब उसके अंदर फैट परसेंटेज कितनी है ये पता चल गई। तो अगर फॉर एग्जांपल उसके अंदर फैट परसेंटेज ज़्यादा, हम क्या करेंगे, उसके लिए फिजिकल फिटनेस ट्रेनिंग प्रोग्राम बनाएंगे कि उसकी क्या हो जाए, फैट क्या हो जाए, कम हो जाए। अगर किसी के अंदर इंडोरेंस कम है तो हम उसको डेवलप करेंगे। तो ये सब पहले हमें स्टडी करना पड़ेगा। फिर आता है aid in sports massage. Yes, massage की बात आ गई है यहाँ पे। अब देखिए मसल्स की बात करते हैं। जब हम मसल की बात करते हैं तो मसल के शेप होती है, साइज होते हैं, उनके नाम होते हैं। तो जब हमें उनकी शेप का पता चलेगा ना, तो हम उसके अकॉर्डिंग उनको क्या देंगे, मसाज देंगे। जैसे जैसे फाइबर होंगे ना, जिस डायरेक्शन में फाइबर होंगे हम उस डायरेक्शन में मसाज देंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर हमारे ऐसे स्ट्रेट फाइबर है, ठीक है, यहाँ पे जुड़े हैं और यहाँ से यहाँ पे यहाँ से जुड़े, तो हम इसको मसाज कैसे देंगे, ऐसे। अगर हम इसको ऐसे ऐसे मसाज देंगे, मतलब ऐसे, मतलब नॉन सेंस मसाज देंगे, तो क्या होगा, हमारे फाइबर्स टूट जाएंगे, ठीक है, रादर देन रिलैक्स। तो हम अपने फाइबर्स के अकॉर्डिंग क्या करेंगे, उनको मसाज देंगे। एंड लास्ट है हमारा facilitate understanding of the environment effect on the sports person. Yes, बिल्कुल इजी है कि एनवायरनमेंट का स्पोर्ट्स पर्सन के ऊपर कैसे इफेक्ट पड़ता है, ये भी हमें anatomy और physiology से पता चलता है। अब हमें ये पता है कि फंक्शन कैसे कैसे होते हैं, ठीक है, हमारे, तो हम फिजियोलॉजी में ये पढ़ते हैं कि रेस्पिरेटरी काम कैसे करता है, कितनी कैपेसिटी है, ठीक है, during during relax time, ड्यूरिंग रिलैक्स टाइम वो क्या कितना मतलब कितनी कैपेसिटी है, ठीक है, और ड्यूरिंग exercise कितनी कैपेसिटी है, ये हमें पता चलेगा उससे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे दिया था number of red blood cell is increase during undergoing sports training at high altitude. तो ये भी हमें पता चलता है कि जब हम हाई एल्टीट्यूड पर ट्रेनिंग करते हैं तो हमारा आर बी सी है जो वो इंक्रीज होता है। जो हमारी अनयूज्ड एयर सेक्स सेस होते हैं, एल्वोलीज होती हैं, वो क्या हो जाती है, एक्टिव हो जाती हैं। हार्ट रेट, हमारी रेस्पिरेटरी रेट, ये भी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। किस पे, एल्टीट्यूड, जब भी हम हाई एल्टीट्यूड पे वर्कआउट करते हैं। The study of such effects on sports person is only possible through the knowledge of anatomy and physiology. तो ये सब चेंजेस जो होते हैं, ये सब इफेक्ट जो होते हैं, ये हम किस में पढ़ते हैं, हमारी anatomy और physiology में। I hope आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया हमारी anatomy क्या है। anatomy है स्ट्रक्चर, physiology क्या है, physiology है हमारी फंक्शन, ठीक है, फंक्शन ऑफ ऑर्गन्स। तो जो भी आ, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना मत भूलिएगा, लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, और अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक देना मत भूलिएगा, ताकि हम आपके लिए और भी बेहतर से बेहतर अच्छे से अच्छे कंटेंट के साथ वीडियो लाते रहें। आप हमारे साथ डायरेक्ट टेलीग्राम, इंस्टाग्राम से जुड़ सकते हैं, फेसबुक से जुड़ सकते हैं और टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पे आपको जब भी यूनिट मतलब फिनिश होती है, ठीक है, जो भी हम यूनिट स्टार्ट करते हैं, जैसे ही वो खत्म होती है उसकी सारी पी डी एफ आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा दी जाती है। Thank you so much. Learn together and start from now.